तो नेक्स्ट एपिसोड तो ये लड़की डेंजी को मायने जाती है ताकि वो यहां से बच कर निकल सके तो ये लड़की उसे रोक लेती है ये हाया कावा को कहती है कि क्या तुम्हारा फॉक्स यहां पर नहीं आ सकता तो हाया कावा कहता है कि नहीं ये जगा बहार से एक तम ह नहीं है यह मेरा इंसाइड इस्टॉमक है और एथ फ्लोर पर मेरा कुछ भी नहीं है तो मैं इसे कॉंट्रेक्ट करो तभी तुम लोग इस जगह से निकल सकते हो तो डेंजी कहता है कि अगर तुम लोग मुझे मार भी दोगे तुम लोगों को यहां से नहीं निकलने देगा तो यह कहती है कि नहीं डेविल इसे कॉंट्रेक्ट कहते हैं और जब यह कॉंट्रेक्ट करते हैं तुसे निभाते हैं और अगर वो इसे नहीं निभाएंगे वो खत्म हो जाएंगे यह कहता है कि क्या हमें डेंजी को खत्म करना चाहिए तो हाय कावा कहता है कि यह डेविल एक devil के साथ contract नहीं करता तुम्हें वो यहां से नहीं छोड़ेगा वो वहां बैट कर वहां से निकलने के लिए plan बनाते रहते हैं डेंजी कहता है कि तुम अपना तलवाग क्यों नहीं करते तो यह कहती है कि अगर बहुत situation खराब भी रहा तो यह तलवाग हम यूज नहीं करेंगे अगर ऐसा होगा तो हम तुम्हें खत्म करेंगे यह वहां देखता है कि बेट पर खाना नहीं है और कहता है कि खाना किसी ने खा लिया वो पौर से कहता है कि तुम ने खाना को खा लिया पाउर कहती है कि ताई कि मैंने नहीं खाया है यह लड़की कहती है कि fiend की ability है कि हमें 8th floor पर बंद करके रखा है तो पाउर कहती है कि नहीं तो यह कहता है शांत रहो यह blood fiend है यह ऐसा नहीं कर सकती तो यह कहती है कि क्या तुम भी devil के साथ काम करते हो तभी लड़की चिलाती है तो वो devil और सामने आने लगता है क्योंकि डर उसको चाहिए वो सब run करने लगते हैं और तभी सारे floor मुड जाते हैं और वो उसके मूँ में गिरने वाले होते हैं तो हायकावा कहता है कि क्या मैं वो तलवार use करूँ तो यह कहती है कि नहीं अगर हायकावा यह तलवार use करेगा तो contract से हायकावा का life बहुत ज़्यादा कम हो जाएगा और वो डिंजी को मालने के लिए करते हैं पुलड का डिंजी को नीची गिराता है और पुलड की डिंजी को छूरी मालती है तो हायकावा चूरी खुद में ले लेता है हायकावा कहता है कि हाँ डिंजी एक बेकार चीज है लेकिन अगर हमें gun devil को हराना है तो हमें डिंजी चाहिए और जितनी ज़्यादा devil hunters हो सके मैं चाहता हूँ तो डिंजी कहता है कि power तुम एक blood find हो क्या तुम खून को रोक सकती हो तो power कहते है कि हाँ वो इनसे पुछती है कि हम क्या करें डिंजी कहता है कि ठीक है मैं खाना बनने के लिए तयार हूँ लेकिन बीना एक fight के मैं नहीं खत्म होँगा अगर मैं उसे हरा सकूँ तो मैं ये करूँगा और क्या तुम को पता है कि वो चैंसौ से बहुत डरता है क्योंकि वो मुझसे fight नहीं करना चाता है इसलिए तुम लोगों को मुझे खत्म करने के लिए कह रहा है और डिंजी कहता है कि मैं अब उसे दिखाऊंगा मैं कौन हूँ तो वहां से कूद जाता है उसके मुझे और अपने चैंड को घीच कर चैंसौ में बन जाता है डिंजी उस पर attack करता है लेकिन वो डेविल भी डिंजी पर attack करता है तब ही power कहती है कि अगर डिंजी इसी तरह से इतनी ज़्यादा blood loss करेगा तो उसका चैंसौ रुक जाएगा वो डिंजी पर attack करता है तब ही डिंजी दिखता है कि उसका चैंसौ रुक रहा है और उसमें blood की कमी हो रही है तो डिंजी उसे ही काटने लगता है और कहता है कि अगर मैं blood प्यूंगा तो हो सकता है मेरे में फिल से पहले जैसी तागत आजाए और उसमें वापस तागत आने लगती है तब ही वो लड़की कहती है कि जो थोड़े से अजीब होते हैं वही डेविल्स को हरा पाते हैं